नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं manoj comics की एक और मज़ेदार comics, inspector Manoj और LAATON KE BHOOT PART 2। वीर बहादुर तेजी से सीढ़ियां उतरने लगा, लेकिन जब तक वह नीचे पहुंचता, लीला लिफ्ट से निकलकर अस्पताल के मुख्य द्वार को पार कर चुकी थी। पकड़ो, पकड़ो! परंतु जब तक कोई हवलदार की चीख पुकार का अर्थ समझ पाता, लीला बाहर खड़ी एक कार में बैठ गई। रोको उस नर्स को। ओह, आखिरकार चकमा देकर निकल ही गई। आसपास कोई वाहन भी तो नहीं जो मैं उसका पीछा कर सकूं। अब मैं साहब को क्या जवाब दूंगा? उधर कार अस्पताल के गेट को पार कर कुछ ही दूर गई थी कि यानी मेरा शक ठीक निकला। वह हवलदार को चकमा दे गई, लेकिन अब खुद मुझे अपने बॉस तक पहुंचा देगी। हा हा हा। लगभग आधे घंटे बाद कार शहर की सीमा पार कर वीराने में दाखिल हो गई। थोड़ी ही देर बाद तो अपराधी ने अपना खुफिया अड्डा यहाँ बना रखा है। फिर लीला की नज़रों से ओझल होते ही वह भी हवेली की ओर चल पड़ा, लेकिन अभी वह हवेली के निकट पहुंचा ही था कि जहां हो वहीं खड़े रहो, वरना छलनी कर दिए जाओगे। ओह, उधर हवेली के अंदर बॉस, रमेश को मैंने खत्म कर दिया है। गुड, रमेश की मौत के साथ ही हमारे लिए पैदा हुआ खतरा भी खत्म हो गया। हा हा हा, फिर तो मुझे इनाम मिलना चाहिए बॉस। तुम्हें इनाम जरूर मिलेगा लीला, हम तुमसे बहुत खुश हैं। तुमने हमारी एक नहीं दो परेशानियों को हल कर दिया है। मैं समझी नहीं बॉस। अभी सब समझ में आ जाएगा। कहने के साथ ही बॉस ने एक बटन दबा दिया। दूसरे ही पल, inspector Manoj? हाँ inspector Manoj, वह यहाँ तक तुम्हारा पीछा करते हुए पहुंचा है लड़की। जानती हो, अगर inspector Manoj पकड़ में ना आता तो हमारा अंजाम क्या होता। क्षमा बॉस, ऐसी गलती फिर कभी नहीं होगी। दोबारा गलती करने का मौका हम किसी को नहीं देते लीला। रहम रहम बॉस, मैंने बरसों आपकी सेवा की है। लेकिन बॉस को लीला पर तरस नहीं आया और उसने एक बटन दबा दिया। बेवकूफ़ लड़की। दूसरे ही पल, आह, हा हा हा। देखा inspector Manoj, हमारे गिरोह में गलती करने वालों के लिए कोई जगह नहीं होती। लीला को अस्पताल भेजने की गलती तो तुमने की थी, सजा इसे भुगतनी पड़ी। कैसी गलती? मुझे मालूम था यह खबर तुम तक किसी न किसी तरह पहुंच ही जाएगी कि तुम्हारा आदमी जिंदा है। फिर तुम अपने आदमी को मरवाने की कोशिश जरूर करोगे। वही तुमने किया भी। वह घायल तो मुझे तुम्हारा पता न बता सका, पर हाँ, तुम्हारी गलती के कारण मैं तुम्हारे अड्डे तक पहुंचने में अवश्य कामयाब हो गया डॉक्टर सिंह। ओह, तो तुम हमें पहचान गए हो। बरसों पहले एक असफल सर्जन डॉक्टर सिंह अपनी पत्नी की हत्या करके फरार जरूर हो गया था, लेकिन उसके जुर्म की फाइल आज भी पुलिस रिकॉर्ड में मौजूद है। हाँ, हमने अपनी पत्नी की हत्या की थी क्योंकि वह मेरे गैर कानूनी धंधों का राज पुलिस को बता देना चाहती थी।
तो तुम इकबाल जुर्म करते हो? मेरे इकबाल जुर्म करने से तुम्हें कोई फ़ायदा नहीं होगा मनोज, क्योंकि तुम अब चंद घड़ियों के मेहमान हो। परंतु तुम्हारी जीवन लीला समाप्त करने से पहले हम तुम्हें यह ज़रूर बता देना चाहते हैं कि हम असफल सर्जन न थे, न हैं। कहने के साथ ही डॉक्टर सिंह ने एक दूसरा बटन दबा दिया। बटन दबाते ही स्क्रीन पर एक दृश्य दिखाई देने लगा। इन लाशों को देख रहे हो inspector Manoj? ये लाशें मुर्दा घरों और कब्रिस्तानों से चुराई गई हैं। इन लाशों को विशेष रसायन में डुबोकर बैगों में सुरक्षित रखा जाता है। जानते हो क्यों? क्योंकि इन्हीं लाशों की चीर फाड़ करके हम चरस, हीरोइन, कोकीन तथा नशीले ड्रग्स इनमें भर देते हैं और फिर बड़े आराम से अपना माल हिंदुस्तान के बड़े बड़े शहरों में सप्लाई करते हैं। ओह! परंतु एहतियात के तौर पर हम लाश में एक ट्रांसमीटर बम भी फिट कर देते हैं, ताकि खतरा होने पर हम यहीं बैठे बैठे रिमोट की मदद से विस्फोट कर सके। अब समझा, उस काली कार में मौजूद दूसरा व्यक्ति ज़िंदा नहीं, मुर्दा था और खतरा देख तुमने विस्फोट कर अपने जुर्म का सबूत मिटा डाला। हाँ, हम अपने जुर्म का कोई सबूत पीछे नहीं छोड़ते। इसकी ज़िंदा मिसालें रमेश और लीला है। अब तुम्हारी बारी है। मरने से पहले मैं तुम्हें एक बात समझाना चाहता हूँ। समझाओ। वह बात मैं तुम्हें शब्दों से नहीं, लातों से समझाऊँगा, क्योंकि तुम LAATON KE BHOOT हो, बातों से नहीं समझ पाओगे। हाँ हाँ हाँ, बहुत खूब, बहादुर भी हो और चालाक भी। पर अगर तुम यह समझ रहे हो कि तैश में आकर मैं अपने सुरक्षा कवच से बाहर निकल जाऊँगा तो यह तुम्हारी भूल है। ले जाओ इस गुस्ताख को और हमारे भूखे शेर के पिंजरे में डाल दो। बहुत दिनों से उसने इंसानी गोश्त नहीं चखा है। जो आज्ञा बॉस। तत्पश्चात दोनों बंदूकधारी inspector Manoj को कक्ष से बाहर ले गए। तब डॉक्टर सिंह ने दो आदमियों को लीला की लाश ठिकाने लगाने का हुक्म दिया। लाश के हॉल से हटते ही, आज हम बहुत खुश हैं। इसी खुशी में हम अपने साथियों को अपने साथ शराब की पार्टी में शामिल होने की दावत देते हैं। पार्टी का इंतज़ाम करो और पहरेदारों को छोड़कर बाकी आदमियों को भी यहाँ बुला लो। हुर्रे हुर्रे। इधर inspector Manoj को तहखाने में धकेल दिया गया। जाओ inspector Manoj, शेर की भूख मिटाओ। तब वह तहखाने की ज़मीन से टकराया तो उसने अपने आप को भूखे शेर के पिंजरे में पाया। ओह, यहाँ तो सचमुच शेर मौजूद है। अगले ही पल, लेकिन inspector Manoj सतर्क था। फिर इससे पहले कि शेर दोबारा inspector Manoj पर आक्रमण करता, परंतु भूखा शेर जल्दी ही inspector Manoj को अपने से अलग कराने में कामयाब हो गया। ओह, और लेकिन जैसे ही शेर आगे बढ़ा, धाएँ, शेर को गोली का निशाना बनते देख inspector Manoj की निगाहें बरबस ही गोली चलाने वाले की तरफ़ घूम गई। कौन हो तुम? मेरा नाम रहमत है, मैं इसी तस्कर गिरोह का एक सदस्य हूँ। फिर तुमने मुझे क्यों बचाया? क्योंकि मैं डॉक्टर सिंह और उसके गिरोह को बर्बाद और तबाह कर देना चाहता हूँ। फिर रहमत ने पिंजरे का ताला खोल inspector Manoj को बाहर निकाला। मैंने ही फोन पर आपको काली कार की खबर दी थी। फिर तुमने यह क्यों नहीं बताया कि कोकीन कार में मौजूद लाश में है?
मुझे उम्मीद थी यह भेद आप स्वयं जान लेंगे, और फिर मैंने जानबूझकर यह भेद आपको नहीं बताया था। अगर आप तुरंत ही लाश पर कब्जा कर लेते तो बॉस को विश्वास हो जाता कि गद्दारी उसके गिरोह के खास आदमियों में से किसी ने की है। ओह, तो क्या बॉस को अपने आदमियों पर शक नहीं हुआ? हुआ था, लेकिन मैं टालने में सफल हो गया था। मुझे थोड़ा वक्त चाहिए था, सो मिल गया। पर जब मैंने आपको उसकी कैद में देखा तो चुप नहीं बैठा रह सका। मेरी मदद करने का अंजाम जानते हुए भी तुमने मेरी मदद की। मुझे अपनी जान की परवाह नहीं है इंस्पेक्टर साहब, मुझे विश्वास है आप उस शैतान को जरूर सजा दिलाएंगे। कहते कहते रहमत की आवाज़ भर्रा गई और उसकी आंखें छलछला उठी। नशीले पदार्थों के सेवन की लत में पड़कर मेरा जवान बेटा अपनी जान दे बैठा था। तभी से मैंने ठान लिया था कि इस धंधे को खत्म करके ही दम लूंगा। मैं तुम्हारे जज्बात की कद्र करता हूँ रहमत। आप फौरन यहाँ से निकल जाइए इंस्पेक्टर, अभी बॉस और उसके आदमी शराब पीने में मस्त हैं। ओह, फिर तो तुम्हें वहां ना देख तुम्हारे बॉस को शक हो सकता है। तुम फौरन वहां पहुंचो। लेकिन आप वक्त मत गवाओ, डॉक्टर सिंह के करीब रहकर मेरे पहुंचने का इंतजार करो। जब तक मैं ना पहुंचूं कोई गलत कदम ना उठा बैठना। inspector manoj के समझाने पर रहमत वहां से चल दिया। रहमत के जाते ही inspector manoj टेलीपैथी द्वारा हवलदार वीर बहादुर से संबंध स्थापित करने की कोशिश में जुट गया। हवलदार वीर बहादुर, मेरी आवाज़ तुम तक पहुंच रही है ना? तुम सुन रहे हो ना? उधर हवलदार वीर बहादुर थाने में बैठा inspector manoj के लौटने का इंतजार करते हुए ऊँघ रहा था कि अचानक वह चौंका। हवलदार, मैं inspector manoj तुम्हें कॉल कर रहा हूँ, तुम सुन रहे हो ना? दूसरे ही पल, मैं सुन रहा हूँ सर, आप कहाँ हैं? मैं कब से आपका इंतजार कर रहा हूँ। मेरी बातें ध्यान से सुनो। उधर inspector manoj हवलदार वीर बहादुर को आवश्यक हिदायतें देने के बाद सामान्य स्थिति में लौट आया। अब मुझे डॉक्टर सिंह की खबर लेनी चाहिए। उधर रहमत हॉल में चल रही पार्टी में शामिल हो चुका था। डॉक्टर सिंह और उनके आदमियों पर शराब का रंग चढ़ता जा रहा था। आज हमारे धंधे पर मंडरा रहा बहुत बड़ा खतरा खत्म हो गया है। अब हम खुलकर धंधा करेंगे। कल सारा माल बाजार में भेज दिया जाएगा। हा हा हा, आप महान हैं बॉस। inspector manoj की मौत ही उसे यहाँ खींच लाई थी। तभी खामोश, तुम लोगों का खेल खत्म हो चुका है। inspector manoj, तुम तुम जिंदा हो? खतरा भापते ही डॉक्टर सिंह शीशे के केबिन की तरफ लपका। लेकिन कहाँ जाता है शैतान? बॉस को रहमत की गिरफ्त में देख कुछ आदमी रहमत की तरफ लपके, लेकिन inspector manoj ने उन्हें लात घूसों पर रख लिया। आह, तड़ाक, आह। तभी खबरदार, कोई अपनी जगह से ना हिले। गुड हवलदार, तुम ठीक वक्त पर पहुंचे। मैं तो हमेशा वक्त पर पहुंचता हूं सर, पर वक्त ही मेरा साथ नहीं देता। Shut up. Yes sir. फिर inspector manoj के आदेश पर सभी अपराधियों को हिरासत में ले लिया गया। उस हवेली के तहखाने से पुलिस ने लाशों के साथ साथ कई सौ किलो नशीले पदार्थ भी अपने कब्जे में ले लिए थे। लगभग दो घंटे की कार्यवाही के बाद हवेली को सील करने के बाद पुलिस का कारवां मैं कैदियों और सबूतों के शहर वापस लौट रहा था।
तो यह थी inspector Manoj की एक मज़ेदार comics. ऐसी ही मज़ेदार comics के लिए बने रहे मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।